अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv. दोस्तों आजकल टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी है कि कोई भी चीज़ इंसान से छुपी नहीं रही, लेकिन अभी भी दुनिया में बहुत सी ऐसी मिस्ट्रीज़ हैं जिनको आज तक कोई सॉल्व नहीं कर सका। आज की इस वीडियो में मैं आपको कैमरे पर रिकॉर्ड की जाने वाली सबसे मिस्टीरियस चीज़ों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। सब्सक्राइब करें haider tv को और बेल आइकन को दबाएं इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नंबर सेवन, दोस्तों दुनिया में बहुत से ऐसे इलाके हैं जिनमें लोग पहाड़ों और जंगलों के करीब आबाद होते हैं। कोई भी जगह जो सुनसान हो वहां जाने से इंसान को डर लगता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसे एक amateur video creator Bill Back Beggins ने रिकॉर्ड किया था। ये अपने दोस्तों के साथ अपने एरिया के एक जंगल में हाइकिंग के लिए गए तो इन्हें शाम के वक्त वहां अजीबोगरीब आवाज़ें आना शुरू हो गईं। बिल बै ने फ़ौरन मोबाइल निकाला और ये आवाज़ रिकॉर्ड करना शुरू कर दी। इस वियर्ड आवाज़ को सुनकर ऐसा लगता था जैसे बहुत से लोग मिलकर कोई मंत्र वगैरह पढ़ रहे हों। ये तीनों दोस्त डर गए और वहां से जाने का सोच ही रहे थे कि अचानक एक दरख्त के पीछे से चार सफेद कफन पहने लोग निकल आए। ये मिस्टीरियस लोग सफेद कपड़े से पूरी तरह कवर थे और ये एक रो में तरतीब से चल रहे थे। बिलबे और इसके दोस्त इनसे काफी फासले पर थे, लेकिन इन्होंने ये क्रीपी मंजर अपने कैमरे पर रिकॉर्ड कर लिया। ये लोग कौन थे और जंगल में क्या कर रहे थे ये बात कोई नहीं जानता। इन तीनों दोस्तों ने जब ये सीन देखा तो ये घबरा गए और इन लोगों के करीब जाने की हिम्मत नहीं की। ये लोग सच में बहुत वियर्ड थे। नंबर सिक्स, दोस्तों दुनिया में जितनी भी अंडरग्राउंड टनल्स बनाई जाती हैं इनमें से ज़्यादातर स्केरी और डार्क होती हैं और इनके अंदर जाकर इन्हें एक्सप्लोर करने की जुर्रत बहुत ही कम लोग करते हैं। लेकिन क्या हो अगर कोई शख्स ऐसी टनल में चला जाए जहां लाखों लाशें मौजूद हों। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये एक फ्रेंच एक्सप्लोरर ने पेरिस की कैटाकॉम्ब टनल में रिकॉर्ड की थी। कैटाकॉम्ब ऑफ पेरिस असल में तीन सौ पचास किलोमीटर लंबी टनल का एक सिस्टम है जिसे सन अठारह सौ दस में बनाया गया था। उस दौर में लोग बहुत ज़्यादा तादाद में मरना शुरू हो गए थे और शहर के तमाम कब्रिस्तान भर गए थे। इसीलिए इन अंडरग्राउंड टनल्स को बनाया गया था ताकि मुर्दा लोगों को यहाँ फेंका जा सके। इन टनल्स के अंदर छह मिलियन लोगों को दफन किया गया था और ये जगह इतनी खौफनाक है कि यहाँ जाने की हिम्मत बहुत ही कम लोग करते हैं। लेकिन इस वीडियो को बनाने वाले शख्स ने यहाँ बहुत ही अजीबोगरीब एक्टिविटीज रिकॉर्ड की। ये यहाँ अकेला गया था और कैमरे में इस जगह की वीडियो बना रहा था। पर मिस्टीरियस बात यह है कि ये शख्स इस टनल से कहीं गायब हो गया था। इसका ये कैमरा एक ग्रुप को मिला था जो कि कई अरसे बाद इस टनल में विजिट के लिए गया था। इन्होंने जब उसके कैमरे से ये वीडियो रिकॉर्ड की तो वो इसे देखकर शौक हो गया। पहले तो वीडियो में वो इस टनल को एक्सप्लोर कर रहा होता है, लेकिन फिर वहां किसी चीज को देखकर वो शदीद डर जाता है। लेकिन फिर अचानक वो पैरानॉर्मल एक्टिविटी की वजह से वहां से तेज रफ्तार से भागना स्टार्ट हो जाता है। डर की वजह से ये उन टनल्स में कहीं गुम हो गया था। ये लगातार काफी देर डर कर वहां से किसी चीज से भागता रहा और आखिर वो किसी लिक्विड में जाकर गिर गया। वो खुद तो उस लिक्विड में गिर गया था, पर इसका कैमरा बाहर रह गया। जिन लोगों को इस शख्स का कैमरा मिला, इन लोगों को वहां कोई भी चीज नजर नहीं आई। ना तो वहां कोई शख्स था और ना ही इसकी कोई बिलोंगिंग्स थी। पुरअसरार बात यह है कि उस शख्स की बॉडी भी किसी को नहीं मिली। ये वीडियो इतनी खौफनाक थी कि इसे देखकर हर किसी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आज तक इस वीडियो बनाने वाले का कुछ भी पता नहीं चल सका और वो कहाँ गायब हो गया, ये एक अनसॉल्व्ड मिस्ट्री है।
The video shows the man exploring, but he soon begins to panic. He runs through the maze of tunnels and his breathing gets heavy. As he is running, you can hear and tell the man is freaking out.
Number five, दोस्तों आप सब में से कई लोगों ने नैनी कैम्स के बारे में सुना होगा। ये एक छोटा सा लाइव कैमरा होता है जिसे बच्चों के रूम में लगाया जाता है ताकि बच्चों पर नज़र रखी जा सके। इस कैमरे के साथ एक डिवाइस होती है जिससे पेरेंट्स ना सिर्फ बच्चे की वीडियो देख सकते हैं बल्कि इसकी आवाज़ को भी सुन सकते हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये एक छोटी बच्ची के रूम में लगे नैनी कैम में रिकॉर्ड हुई थी। इस वीडियो में ये छोटी सी बच्ची फ्लोर पर लेट कर पेंटिंग कर रही थी। ये अभी खेल ही रही थी कि पास मौजूद बेड की ब्लैंकेट नीचे से मूव होना स्टार्ट हो गई। इसे देखकर ऐसा लगता था जैसे बेड के नीचे कोई चीज है। चंद सेकंड्स बाद बेड के नीचे से एक क्रीपी हाथ निकला और ये ब्लैक हैंड किसी मॉन्स्टर का लगता था। इस हाथ ने बच्ची की टांगों को पकड़ा और इसे स्पीड से बेड के नीचे खींच लिया। इस क्रीचर ने बच्ची को इतनी स्पीड से खींचा कि इसे देख पाना भी मुश्किल था। लकीली इस बच्ची को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, लेकिन जस्ट इमेजिन कि जब इसके पेरेंट्स ने ये वीडियो देखी होगी तो इनका क्या हाल हुआ होगा। वो चीज़ क्या थी और इसने बच्ची को क्यों खींचा, ये बात कोई नहीं जानता। पर यह नज़ारा इतना खौफनाक था कि इसे देखकर किसी के भी होश उड़ जाएंगे। नंबर फोर, दोस्तों एयरप्लेन दुनिया का सबसे फास्ट ट्रांसपोर्टेशन मेथड है। एक नॉर्मल पैसेंजर प्लेन भी 925 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चलता है, लेकिन क्या हो अगर कोई जहाज आधे आसमान में जाकर हवा में खड़ा हो जाए। ये जो वीडियोस आप देख रहे हैं इनमें ये प्लेन्स मिड एयर में बिल्कुल फ्रीज खड़े नजर आते हैं। ये वीडियोस दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ एंगल से रिकॉर्ड की गई हैं। पुरअसरार बात यह है कि इतनी स्पीड से चलने वाला जहाज आसमान में खड़ा कैसे हो सकता है। एविएशन एक्सपर्ट्स के मुताबिक ऐसा शदीद तेज हवाओं की वजह से होता है जो प्लेन को हवा में ही रोके रखती हैं। लेकिन एटलांटा सिटी के एक रेजिडेंट सेबेस्टियन ने इस थ्योरी को भी गलत साबित कर दिया। इन्होंने अपने शहर में एक प्राइवेट फ्रोजन प्लेन की वीडियो रिकॉर्ड की जो कि हवा में जैम हो गया। उस दिन हवाएं बिल्कुल नॉर्मल स्पीड में चल रही थीं और इवन इस प्लेन के पीछे लगा हुआ एडवर्टाइजमेंट बैनर भी फ्रीज हो चुका था। ये जहाज आसमान में एक मिनट तक फ्रीज रहा और फिर दोबारा चलना स्टार्ट हो गया। इस प्लेन मिस्ट्री को आज तक कोई सॉल्व नहीं कर सका क्योंकि ये फुटेज फिजिक्स के लॉज को डिफीट करती है। नंबर थ्री, दोस्तों दुनिया में बहुत से ऐसे खतरनाक हैकर्स हैं जो कि किसी भी सिस्टम को हैक करके मुल्क की साइबर सिक्योरिटी पर अटैक कर सकते हैं और मॉडर्न वर्ल्ड में ऐसे कई वाकयात सुनने को भी मिलते हैं जिनमें हैकर्स सिक्योरिटी सिस्टम पर अटैक करते हैं। इवन दो हज़ार नौ में गूगल को भी चाइनीज हैकर्स ने हैक कर लिया था, लेकिन दुनिया की सबसे मिस्टीरियस हैकिंग नाइनटीन एटी सेवन में हुई थी। नवंबर नाइनटीन एटी सेवन में शिकागो के दो टीवी स्टेशंस को दो हैकर्स ने हैक कर लिया था। जब टीवी पर लाइव शो चल रहा था तो अचानक वो इनकरप्ट हो गया और हैकर की क्रीपी वीडियो चलना स्टार्ट हो गई। वो हैकर इस वीडियो को लाइव टेलीकास्ट कर रहा था और पूरा अमेरिका इसे देख रहा था। इस हैकर ने न सिर्फ खौफनाक मास्क और लिबास पहना हुआ था बल्कि इसने बहुत सी क्रीपी हरकतें भी की। ये टीवी चैनल्स नब्बे सेकंड्स तक हैक रहे और फिर इन्हें कंप्लीटली शट डाउन कर दिया गया था। अमेरिका के एफसीसी डिपार्टमेंट ने इन हैकर्स को ट्रेस करने की बहुत कोशिश की लेकिन वो नाकाम रहे। ये लोग कौन थे और इन्होंने ऐसा क्यों किया, ये बात अभी भी एक मिस्ट्री है। नंबर टू, दोस्तों आजकल तकरीबन हर मोबाइल में कैमरा होता है और लोग मुख्तलिफ जगहों की वीडियोस बनाते हैं, लेकिन कभी-कभार उस दौरान ऐसी अजीब और अनएक्सपेक्टेड चीज़ें कैमरे पर कैप्चर हो जाती हैं जो इंसान इमेजिन भी नहीं कर सकता। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें चंद लड़के एक फुटबॉल के साथ ट्रिक्स परफॉर्म कर रहे थे। ये लोग घर के अंदर थे और इनका एक दोस्त वीडियो बना रहा था। ये टीनेजर्स फुटबॉल को पाँव पर उछाल रहे थे। ये लोग अभी इसकी प्रैक्टिस कर ही रहे थे कि सामने वाली दीवार के पास एक ब्लैक क्रीचर आ गया। ये चीज़ इतनी क्रीपी और अजीब थी कि ये तमाम दोस्त डर कर चीखते हुए वहां से भाग गए। ये क्रीचर साइज में बिल्कुल छोटा सा था और ये चीज़ इतनी तेजी से वहां से गुजरी कि इसे वीडियो में देख पाना भी मुश्किल था। इसको स्लो मोशन में देखा जाए तो इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे ये कोई बोना है जिसने ब्लैक क्लॉक पहना हुआ हो। हैरानगी की बात यह है कि ये चीज़ दीवार के दरमियान में अचानक से अपीयर हुई और दूसरी तरफ भाग गई। बहरहाल जो भी हो, ये सीन वाकई में टेरिफाइंग था। नंबर वन, दोस्तों इस वक्त हमारी दुनिया की सबसे बड़ी मिस्ट्री एलियंस हैं। हर कोई जानना चाहता है कि इनकी हकीकत क्या है। दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जो कि ये दावा करते हैं कि इन्होंने एलियन यूएफओस को देखा है, पर लोग इन्हें फेक समझते हैं। लेकिन 19 दिसंबर 2019 को एक ऐसी चीज़ रिकॉर्ड की गई जिसने सबको हैरान कर दिया। एक वियर्ड शिप देखा गया जो कि बिल्कुल यूएफओ जैसा लगता था। इस यूएफओ की वीडियो तीन डिफरेंट सोर्सेज से हासिल हुई। ये ट्रायंगल शेप ऑब्जेक्ट था जो कि हवा में उड़ रहा था। देखने में ऐसा लगता था जैसे ये पिरामिड हो। इस वीडियो को देखने के बाद स्पेस कंपनी गैलेक्टिका की सीईओ ने अमेरिका के प्रेसिडेंट को ब्रीफ दी कि एक ह्यूज मेटल ऑब्जेक्ट फ्लाई करता हुआ देखा गया है। इवन नासा ने भी इसे इन्वेस्टिगेट किया और पता चला कि उस जगह से डाटा रिसीव हुआ है जिसका सोर्स अननोन है। ये मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट कुछ देर बाद गायब हो गया था, लेकिन यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया और नासा इस डाटा सोर्स को सर्च करने की कोशिश कर रहे हैं। ये यूएफओ रिसेंट ईयर्स की सबसे सेंसेशन मिस्ट्रीज में से एक है और हो सकता है ये मिस्ट्री जल्द ही सॉल्व हो जाए।
दोस्तों अगर आप मेरे व्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो इस आइकन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।